नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak और आप देखना शुरू कर चुके हैं रणतंत्र। 2015 वर्ल्ड कप की बात है, इंडिया और zimbabwe के बीच मैच चल रहा था। जाहिर सी बात है वर्ल्ड कप था तो इंडिया की फुल स्ट्रेंथ टीम खेल रही थी। रोहित शर्मा, Virat Kohli, शिखर धवन, धोनी सभी के सब टीम का हिस्सा थे। ऐसे में शायद ही किसी ने एक्सपेक्ट किया हो कि zimbabwe वाले कुछ खास कमाल कर पाएंगे। हुआ भी वही, zimbabwe ने पहले 3 विकेट 33 रन पर खो दिए। हमें लगा कि हमारी टीम 2 घंटा पहले मैच खत्म करके होटल में डीडीएलजे देखने चली जाएगी, लेकिन फिर इंडिया के सामने आ गए zimbabwe के कैप्टन Brendan Taylor, जिन्होंने मार मार के उस मैच में हमारे गेंदबाजों का भरता बना दिया। 138 रन बनाकर वो आउट हुए।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है?
हालांकि इंडिया वो मैच जीत गया, लेकिन पूरी दुनिया की निगाहों में Brendan Taylor जम गए। उनकी कैप्टनसी और बल्लेबाजी की काबिलियत का लोहा पूरी दुनिया ने माना। लेकिन वर्ल्ड कप में इतना शानदार प्रदर्शन करने के बावजूद Brendan Taylor को रिटायर होना पड़ा, क्योंकि उन्होंने कोलपैक डील साइन कर ली थी। आसान शब्दों में ये समझिए कि जो खिलाड़ी ये डील साइन कर लेता है वो एक तरह से प्राइवेट क्रिकेट खेलने लगता है और अपने देश को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। zimbabwe क्रिकेट छोड़ने के पीछे उस वक्त टेलर ने वजह पैसे की कमी बताया था, लेकिन 2017 में अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करके वापस zimbabwe के लिए खेलने आए। फिर 2021 तक उन्होंने zimbabwe क्रिकेट का बखूबी साथ निभाया और इज्जत से 2021 में रिटायर हुए। लेकिन कल शाम को टेलर के एक पोस्ट ने पूरे क्रिकेट वर्ल्ड को हिलाकर रख दिया। उन्होंने 4 पेज लंबे नोट में यह बताया कि किस तरह 2019 में एक Indian businessman ने उन्हें इंडिया आने का न्योता दिया, क्योंकि वो स्पॉन्सरशिप और zimbabwe में एक T20 लीग ओपन करने की बात करना चाहते थे। उस मीटिंग में उस बिजनेसमैन ने टेलर को कोकेन यानी ड्रग्स लेने को कहा। टेलर के मुताबिक वो उसकी बातों में आ गए। अगले दिन वही बिजनेसमैन उनके होटल पहुंचा और धमकी दी कि कल उनका ड्रग्स वाला वीडियो रिकॉर्ड हो गया है, अगर Brendan Taylor चाहते हैं कि ये वीडियो वायरल न हो तो टेलर को Spot Fixing करनी होगी। उस बिजनेसमैन ने यह काम करने के लिए टेलर को पंद्रह हजार डॉलर भी दिए, जो कि ब्रैंडन के मुताबिक उन्होंने इसलिए ले लिए क्योंकि उन्हें इंडिया से निकलना था। Fixing पूरी करने पर ब्रैंडन को बीस हजार डॉलर और देने की बात कही थी उस बिजनेसमैन ने। ब्रैंडन ने कोई Match Fixing या Spot Fixing नहीं करी, लेकिन ये बात ICC को बताने में उन्होंने 4 महीने लगा दिए, क्योंकि उनको अपनी फैमिली की सिक्योरिटी का डर था। हालांकि इतनी देर लगाने की वजह से अब ICC ने उन पर कई साल का बैन भी लगा दिया है। ICC की ओर से अभी इस पूरे मसले पर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है। हालांकि ब्रैंडन ने खुद ये कहा है कि वो एक चीटर नहीं है और उन्होंने कोई मैच फिक्स नहीं किया, लेकिन फिर भी ICC ने उन पर बैन लगाया है क्योंकि टेलर ने टाइम से इस घटना का खुलासा नहीं किया। हर देश के हर खिलाड़ी को एंटी करप्शन सेमिनार में यह जरूर बताया जाता है कि इस तरह के मामले में टाइम से रिपोर्ट करना बहुत जरूरी होता है। शाकिब अल हसन को भी 2019 में इसी वजह से एक बार बैन किया जा चुका है क्योंकि उन्होंने देरी से अपने पास आए Fixing ऑफर रिपोर्ट किए। यह तो हुई एक बात, लेकिन टेलर की पूरी स्टेटमेंट पढ़ना वाकई में डरा देने वाला था। अगर किसी इंटरनेशनल टीम के कैप्टन के साथ इस तरह की चीजें हो सकती है तो सोचिए किसी नए नवेले खिलाड़ी को यह फिक्सर कितनी आसानी से फंसा लेते होंगे।
ब्रैंडन ने जो किया वो बहुत हिम्मत वाला काम है, लेकिन सब इतने हिम्मती नहीं होते और इस वजह से ये पूरा मामला डराने वाला है। सवाल ICC और Zimbabwe क्रिकेट बोर्ड के ऊपर भी है। टेलर ने अपने स्टेटमेंट में यह बताया कि किस तरह 2019 में जब उन्हें इंडियन बिजनेसमैन ने बुलावा भेजा तो वो इसलिए चले आए क्योंकि Zimbabwe क्रिकेट बोर्ड ने उन्हें छह महीने से पेमेंट नहीं दी थी और पता नहीं था कि आने वाले समय में Zimbabwe की क्रिकेट टीम रहेगी भी या नहीं। टेलर को तो बैन कर दिया ICC ने, लेकिन क्या ICC इस बात की जांच करेगी कि एक इंटरनेशनल टीम के कैप्टन को छह महीने से उसका बोर्ड पेमेंट नहीं दे रहा है? इस पूरे मसले पर Brendan Taylor के साथ हमारी पूरी सहानुभूति है। हालांकि लेट रिपोर्ट करने से उन पर बैन लग रहा है, लेकिन उस वक्त Brendan Taylor को अपनी फैमिली की सिक्योरिटी के लिए जो करना चाहिए था उन्होंने एकदम वही किया। 25 जनवरी यानी आज से Brendan Taylor एक रिहैबिलिटेशन सेंटर जा रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि वो पूरी तरह फिजिकली और मेंटली फिट होकर ही वापस लौटेंगे। फिलहाल हम वापस लौटेंगे कल और एक वीडियो के साथ। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, फेसबुक पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना। इस पूरे मसले पर आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताना। Thank you very much. हाँ, मेरे को थोड़ा जुकाम हुआ है, प्रार्थना करना कि मैं जल्दी ठीक हो जाऊं। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद।